हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टीचिंग एक्सपर्ट में। बच्चों, आज की इस क्लास में हम अपना एक नया अध्याय स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण। बच्चों, पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि यदि किसी बच्चे का चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर सेवन तक कोई चैप्टर कमजोर रह गया है या कुछ लोग हमसे पीछे जुड़े हैं तो कुछ पोर्शन छूट गया है, अगर ऐसी कोई समस्या है बच्चों, तो आप उसको छोड़ते हुए इस चैप्टर से आगे बढ़ सकते हो। आप अगर इस चैप्टर से शुरुआत करते हो तो भी आपको कोई समस्या नहीं आएगी। पर अब इसके बाद जुड़ोगे बच्चों निकलते हुए चैप्टर में तो फिर प्रॉब्लम्स आएंगी। बहुत ध्यान से वीडियो देखने हैं आपको, एक काम करना है आपको तो बिल्कुल एकांत में बैठकर, जैसे टीचर पढ़ा रहा हो क्लास में, उस तरह का माहौल होना चाहिए। भाई जब टीचर पढ़ाता है तो आप इधर उधर घूमते हो क्या, किसी से बातचीत करते हो क्या? तो ये सारी बातें नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल एकांत कमरे में बैठे हों, हॉरिजॉन्टल हमारा फोन होना चाहिए, ईयरफोन लगा करके पेन कॉपी लेके बैठे, बिल्कुल फील करें कि टीचर आपके सामने ही पढ़ा रहा है, तो आपको एकदम बिल्कुल गुणवत्तापूर्ण समझ में आएगा। ये मेरा विश्वास है हंड्रेड परसेंट। किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार की आपको कोई समस्या नहीं आएगी बच्चों, ठीक है ना। बाकी आप सब समझदार हो। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। उत्साहवर्धन हेतु भैया आप कमेंट जरूर किया करें, है ना आप, क्योंकि हमें भी पता लगे ना कि वीडियो की क्या क्वालिटी चल रही है। अगर कुछ समझ में नहीं आया या मैंने जल्दी बोल दिया या ऐसा है तो आप बताइए, उस चीज़ को बताइए। और अच्छा लगा तो फिर आप यही बताएं कि भाई आपको वीडियो की क्वालिटी उत्तम लगी, कैसी लगी, पढ़ाने का मेथड कैसा लगा, आपको चीज़ें किस ढंग से समझ में आ रही हैं, क्योंकि हम उन कमेंट को पढ़ के देखते हैं, फिर देखते हैं कि बच्चे क्या सुझाव दे रहे हैं हमारे बारे में। ठीक है बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। ध्यान से देखना बच्चों, चैप्टर नंबर एट। चैप्टर का नाम है बच्चों चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण। ध्यान से देखना बच्चों, स्टार्टिंग में यह चैप्टर काफी ज्यादा थ्योरेटिकल है, बहुत ज्यादा। हो सकता है कि दो चार बच्चों को नींद भी आ जाए चलती हुई क्लास में, तो कोई ताज्जुब वाली बात नहीं है। ठीक है, देखिए ध्यान से। पर थ्योरी को भी बच्चों रटना नहीं है अपने को, अपने को तो हर चीज को एक्सप्लेन करना है, समझना है, ताकि लॉन्ग टाइम हम उस चीज को हमारे दिमाग में स्थिर रख पाए।
बच्चों सबसे पहले जो इस चैप्टर में नाम आता है वो नाम आता है चुंबक का। सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है आपका इस चैप्टर का वो है चुंबक, जिसे आप कहते हो Magnet. चुंबक क्या बोलते हो बच्चों आप इसको? Magnet बोलते हो। सबसे पहला क्वेश्चन पूछेगा नहीं एग्जाम में, बेफिक्र रहो, सिर्फ बेसिक मजबूत करेंगे हम। आने हो सकता है कि आने वाले एक दो दिन में, कह रहे पिछली बार पूछ लिया गया था, हो सकता है क्वेश्चन ना भी पूछा जाए, पढ़ना हमें सब कुछ है तभी आगे की मंजिल हम प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों बात करूं अगर मैं चुंबक के बारे में कि what is magnet, magnet होता क्या है, तो बच्चों इसकी खोज की एक कहानी है, मैं आपको सुनाता हूं। एक यूनान में एशिया माइनर प्रांत पड़ता है, रटना नहीं है, कुछ भी नहीं लिखना ऐसा, सिर्फ समझने की दृष्टि से। यूनान के कहां पर बच्चों? एशिया माइनर नामक प्रांत में एक जगह पड़ती है मैग्नीशिया। बस कहानी सुनने की दृष्टि से समझा रहा हूं, और एक जब कहीं आप सामाजिक ज्ञान की तरह इसको रटने लग जाओ कि यूनान के एशिया माइनर प्रांत में मैग्नीशिया नामक स्थान पर, कतई रटने की जरूरत नहीं है बच्चों। क्या हुआ कि जो ग्वाले होते हैं ना, ग्वाले, ग्वाले आप समझते होंगे, जो गाय चराते हैं या जो मवेशियों को चराते हैं, उनके पास एक छड़ी हुआ करती है बच्चों, ग्वाला है ना, और इसके हाथ में क्या है बच्चों, एक छड़ी। छड़ी को टेक टेक के चलते हैं जमीन पर। जैसे हमारे कोई बुजुर्ग व्यक्ति होता है उसके हाथ में छड़ी होती है, उस छड़ी के नीचे वाले पैंदे पर वो लोहे का कैप लगा लेते हैं, आपने देखा होगा बुजुर्ग भी, क्योंकि छड़ी क्या है, बार बार जमीन में टेकते हैं तो नीचे से घिस जाती है, टूट जाती है, फट जाती है, उससे बचाव हेतु उस पर एक लोहे का कवर लगा लिया जाता है। तो जब ये ग्वाले कहां के, यूनान के एशिया माइनर प्रांत के मैग्नीशिया नामक स्थान के जो ग्वाले हैं, जो पहाड़ों पर गाय चराने जाया करते थे, तो इन्होंने देखा कि जब ये छड़ी को टेकते थे ना तो उसमें कुछ चिपक, कुछ पत्थर चिपक जाया करते थे। तब तक उनको पता नहीं था कि चुंबक है, तो कुछ पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े जैसे वो छड़ी को टेकते उसमें चिपक जाते। तो उन लोगों को बड़ा ये अचंभित बात लगती कि यार देखो पत्थर भी हमारी छड़ी में चिपक रहा है। तो इस पर आगे वैज्ञानिक खोज की गई और इसे मैग्नीशिया नामक स्थान के कारण ही इसका नाम क्या रख दिया गया, मैग्नेटाइट। वैसे इसको मैग्नेटाइट नाम दिया गया बच्चों, जो आगे जाके क्या बन गया, Magnet. क्या बन गया, Magnet. ये इसकी कहानी है। बाकी चुंबक के बारे में आपका क्या विचार है, आप तो ये बताइए पहले तो सबसे पहले मुझे।
तो चुंबक का नाम आते ही तुम्हारे दिमाग में क्या समझ में आता है बच्चों आपको कि चुंबक चिपका लेती है किसको? आपने देखा होगा लोहे को। मान लीजिए Magnet है, आप Magnet की पहचान कैसे करते हो? आप उसके जैसे चौक के पास में इसको लेके गया, अगर ये Magnet है और ये लोहा है तो बच्चों Magnet में चिपक जाएगा। तो ये सबको आता है कि लोहा Magnet में चिपक जाता है। तो बच्चों क्या सिर्फ लोहा ही चिपकता है क्या Magnet में? आप ये बताइए पहले तो मुझे, या लोहे के अलावा कुछ और भी चिपक सकता है Magnet में? सोचिए, क्या Magnet में केवल लोहा चिपकेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। Magnet में बच्चों कौन कौन चिपक सकता है? सुनना, आयरन, कोबाल्ट और निकेल। अच्छे से याद करना बच्चों, चुंबक में क्या, मैं कहूं कि चुंबक किस किस को अपनी ओर आकर्षित करता है बच्चों, तो किसको आकर्षित करेगा? एक तो लोहा, कोबाल्ट और निकेल। अब चूंकि कोबाल्ट निकेल हमारे आसपास बहुत कम पाया जाता है तो हम सर्वाधिक मात्रा में किसे ध्यान रखते हैं? लोहे को ही ध्यान रखते हैं। तो चुंबक वो वस्तु है जो किसे, आयरन, कोबाल्ट, निकेल को क्या कर ले, आकर्षित कर ले, अपनी ओर खींच ले, अपने में चिपका ले। उसे हम किस नाम से जानते हैं बच्चों? चुंबक के नाम से। किस नाम से? चुंबक के नाम से। तो जो वस्तु लोहा, कोबाल्ट और निकेल इनको अपनी ओर आकर्षित करती है उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? चुंबक। एक नाम और आता है चुंबक के साथ ही, जो हमारे चैप्टर का पहला पार्ट है, चुंबकत्व क्या है फिर साहब? चुंबकत्व क्या है बच्चों? याद करो, मैंने आपको इलेवेंथ क्लास में हेडिंग पढ़ाई है, गुरुत्व। गुरुत्व, पृथ्वी हर वस्तु को अपनी ओर खींचती है, पृथ्वी का ये जो गुण है इसे बोलता हूं गुरुत्व। चुंबक की टर्म में बोलूं बच्चों तो चुंबक आयरन, कोबाल्ट, निकिल को अपनी ओर आकर्षित करती है। तो पहली बात तो ये बच्चों, ये बच्चों ये जो हो गई चुंबकीय धातु हैं। क्या हो गए बच्चों? चुंबकीय धातु हैं। तो चुंबक द्वारा, किसके द्वारा? चुंबक द्वारा चुंबकीय धातुओं को आकर्षित करने का जो गुण है उसी को क्या नाम दिया जाता है? चुंबकत्व। दो तीन नाम अब आपकी समझ में आगे होंगे बच्चों। सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा चुंबक के बारे में, फिर मैं चर्चा करूंगा बच्चों चुंबकीय धातुओं के बारे में, फिर मैं चर्चा करूंगा बच्चों चुंबकत्व के बारे में। बताओ तीनों बात समझ में आई कि नहीं आई? सबको समझ में आई ना? चुंबक क्या है? वह जो आयरन, कोबाल्ट, निकल को अपनी ओर खींचे वो चुंबक। चुंबकीय धातुएं क्या हैं? जो चुंबक की ओर खिंच जाएं या आकर्षित हो जाएं वो चुंबकीय धातुएं। और चुंबकत्व क्या है? चुंबक द्वारा चुंबकीय धातुओं को आकर्षित करने की जो प्रॉपर्टी है या जो गुण है उसे हम चुंबकत्व के नाम से जानते हैं। सीधी सी बात है। क्लियर कहानी यहां तक समझ में आया सबको? पहले समझ लें, फिर एक एक पॉइंट करके लिखेंगे और आपको दोबारा समझाते हुए चलेंगे साथ में, ठीक है। चैप्टर साफ कर रहा हूं मैं ये सब सारी बातें। तो सबसे पहले बच्चों हमने किसके बारे में जाना है इस चैप्टर में? Magnet क्या है, चुंबक क्या है। क्या परिभाषा थी? जो आयरन कोबाल्ट निकल को अपनी ओर खींच ले, वो पदार्थ, वो वस्तु जो आयरन कोबाल्ट निकल को, ध्यान रखो बच्चों बार बार बोल के दिखा रहा हूं कि वो वस्तु जो आयरन कोबाल्ट निकल को अपनी ओर खींचे उसे क्या बोलते हैं हम? चुंबक। तो चुंबक किसे किसे खींचती है? आयरन, कोबाल्ट और निकल को अपनी ओर खींचती है बच्चों। दूसरी बात, चुंबकीय धातुएं कौन सी हैं या चुंबकीय पदार्थ कह दे, पदार्थ कह दो, चुंबकीय पदार्थ कौन कौन से हैं? तो यही चुंबकीय पदार्थ हैं जो चुंबक की ओर खिंच जाए, जो खींचे वो चुंबक, जो खींचे वो चुंबकीय पदार्थ। और खींचने का जो गुण है, खींचने का जो गुण है बच्चों, Magnetism, ये Magnet, ये Magnetic Substance और ये Magnetism प्रॉपर्टीज, वो प्रॉपर्टी जिससे वस्तुएं क्या होती हैं, अट्रैक्ट, चुंबकत्व कहलाता है। बहुत बढ़िया, ये सब बात समझ में आ गई। अब जरा मैं बात करूं चुंबक के बारे में, क्लासिफिकेशन ऑफ Magnet, चुंबक का वर्गीकरण। तो बच्चों चुंबक को दो भागों में बांटा गया है मूल रूप से। चुंबक का वर्गीकरण, चुंबक को कितने भागों में बांटा गया है बच्चों? दो भागों में। एक नंबर नाम से ही क्लियर हो जाएगा बच्चों, प्राकृतिक चुंबक। कौन सी चुंबक है बच्चों? प्राकृतिक चुंबक, यानी कि Natural Magnet. पहली कौन सी है बच्चों? Natural Magnet. और दूसरी आप समझ गए होंगे कौन सी होगी, ये है बच्चों कृत्रिम चुंबक। कृत्रिम चुंबक, कृत्रिम चुंबक मतलब Men Made Magnet, इंसान द्वारा निर्मित। बच्चों प्राकृतिक यानी कि नेचुरल और कृत्रिम में क्या अंतर होता है आप जानते हो ना? जो चीज हमें प्रकृति ने बना के दी है, जो चीज हमें प्रकृति ने बना के दी है बच्चों, वो कहलाती है प्राकृतिक। क्या कहलाती है? प्राकृतिक। तो प्राकृतिक चुंबक कौन से होंगे? ऐसे चुंबक जो प्रकृति ने हमें प्रदान किए हैं या प्रकृति ने हमको बना के दिए हैं बच्चों, उन्हें क्या कहते हैं हम? प्राकृतिक चुंबक। और दूसरे चुंबक कौन से हैं? मैन मेड कृत्रिम चुंबक। कृत्रिम मतलब ये प्राकृतिक चुंबक तो हमें किसने बनाए ये तो समझ में आ ही गया होगा बच्चों, प्रकृति ने बनाए। और कृत्रिम चुंबक किसने बनाए? मानव द्वारा निर्मित जो चुंबक हैं उन्हें क्या कहते हैं? कृत्रिम चुंबक। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल साहब।
प्रकृति ने जो चुंबक बनाया है बच्चों, उसके बारे में दो तीन बातें आप याद रखिएगा कि ना तो इनकी कोई विशेष शकल सूरत होती है। आप सोचिए कि जो पहाड़ है, पहाड़ से आपको पत्थर मिलता है, तो पहाड़ आपने बनाया है कि प्रकृति ने बनाया? तो मैं ऐसा कोई थोड़ी है सब हमने हमारे खेत में एक पहाड़ बना रखा है, बन सकता है क्या? नहीं। पहाड़ किसने बनाया? प्रकृति ने बनाया। तो बच्चों पहाड़ से जो पत्थर मिला, आप चुंबक की तुलना पत्थर से कर दीजिए, क्योंकि एक्चुअल में एक पत्थर ही एक प्रकार का। तो जब पहाड़ से जो पत्थर मिलता है बच्चों, क्या कोई विशेष शकल सूरत का मिलता है क्या? या सब बिल्कुल सब त्रिभुजाकार होंगे, सब आयताकार होंगे, या सब कोई विशेष फूल वाले डिजाइन के होंगे, कोई पत्ती वाले डिजाइन के होंगे, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं होता। आपने देखा होगा कि पहाड़ से जो पत्थर मिलता है वो किसी भी शेप का, टेढ़ा मेढ़ा, कहीं से कोना निकला हुआ, कहीं मोटा छोटा पतला, कैसा भी हो सकता है, इसके बारे में कमेंट नहीं कर सकते। तो बच्चों जो प्राकृतिक चुंबक है, पहली बात तो प्रकृति ने बनाया, दूसरी बात इसके बारे में आप याद रखना कि ये किसी भी आकार, किसी भी आकार, आकार से मेरा मतलब है बड़ा या छोटा, छोटे से छोटा भी हो सकता है कृत्रिम प्राकृतिक चुंबक, और बड़े से बड़ा विशालकाय भी हो सकता है। ये किसी भी आकार या क्षमता, क्षमता मतलब उसमें कितना Magnetism है, वो कितना तेज अट्रैक्ट कर रहा है। एक चुंबक तो बिल्कुल स्लो स्लो अट्रैक्ट कर रहा है और एक चुंबक बहुत फास्ट अट्रैक्ट कर रहा है। इस वर्ड को क्षमता, आगे इसको ध्रुव सामर्थ्य के नाम से भी जानेंगे, वो बाद की बात है। तो प्राकृतिक चुंबक के बारे में बच्चों क्या क्या याद रखना है, प्रकृति ने बनाया है, उम्मीद है आपको याद हो गया होगा। और ये किसी भी आकार के हो सकते हैं और किसी भी कैपेसिटी के भी हो सकते हैं, कोई भी आकार कोई भी क्षमता के हो सकते हैं। तीसरी बात क्या याद रखनी है, आप इसके गुणों को कंट्रोल नहीं कर सकते बच्चों, इसके गुणों पर आपका नियंत्रण नहीं है। प्रकृति ने जो चुंबक बना के दे दिया वो बना के दे दिया, आप अपने हिसाब से अब इसके अंदर छेड़छाड़ नहीं कर सकते, मतलब आप इसके गुणों का नियंत्रण नहीं कर सकते बच्चों। कहानी समझ में आई? और तीसरी बात बच्चों, इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसका एक एग्जाम्पल याद रखना, मैग्नेटाइट, थोड़ी देर पहले नाम बताया था मैंने, मैग्नीशिया नामक स्थान पर खोज हुई थी ना, यूनान के एशिया माइनर प्रांत के मैग्नीशिया नामक स्थान पर सबसे पहले चुंबक खोजा गया था, तो उस स्थान के नाम पर ही इसे क्या नाम दिया गया, मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट। और इसका रासायनिक सूत्र भी आप याद रखिए, Fe3O4, ये एक लोह अयस्क है बच्चों।
केमिस्ट्री में आपने पढ़ लिए होंगे, ज्यादा चर्चा करना यहां पर ठीक भी नहीं रहेगा। क्लियर है कहानी यहां तक? चुंबक को कितने भागों में बांटा बच्चों आपने? दो। कौन कौन से? एक तो थे नेचुरल और एक थे मैन मेड। एक था प्राकृतिक और एक था कृत्रिम। बात करूं मैं प्राकृतिक की तो नाम से ही मुझे फीलिंग आ रही है कि मैंने नहीं बनाया, मेरे परिवार ने वाले ने नहीं बनाया, इसे बनाया प्रकृति ने। किसे बनाया? प्रकृति ने। तो जो चुंबक प्रकृति ने बनाया उसे हमने नाम दिया बच्चों प्राकृतिक चुंबक। पहली बात। अब चूंकि प्रकृति ने बनाया है तो भैया ये तो किसी भी साइज का हो सकता है और किसी भी आकृति का हो सकता है। साइज और आकृति में भी अंतर होता है बच्चों। साइज तो होता है बड़ा छोटा, एक जैसे बड़े छोटे, छोटा त्रिभुज बड़ा त्रिभुज, आकृति अलग अलग त्रिभुज और आयत। अब जैसे इसमें एक बात और जोड़ सकता हूं कि किसी भी आकार या आकृति या क्षमता का हो सकता है, इसके गुणों को हम कंट्रोल नहीं कर सकते। और इसका एग्जाम्पल है बच्चों मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट। अब जरा बात करते हैं बच्चों कृत्रिम चुंबक की। यही हमारे सर्वाधिक यूज है। और बच्चों प्राकृतिक चुंबक कोई खास यूज भी नहीं आता है भाई, इनका ना कोई विशेष गुण है, ना विशेष शकल है, ना विशेष सूरत है, ना कैपेसिटी का हमें अंदाजा है, ना मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूं। जब मैं कुछ भी नहीं कर सकता तो काम में क्या लूंगा बच्चों इसको। तो प्राकृतिक चुंबक का कोई बहुत भयंकर, बहुत विशेष, बहुत अच्छा कोई भी ऐसा यूज नहीं है। पर अगर मैं बात करूं कृत्रिम चुंबक की, तो जैसा कि नाम से आप परिचित हो, कृत्रिम चुंबक किसने बनाया? मानव ने बनाया। अब बच्चों मानव ने बनाया, पहला क्वेश्चन मेरा यह आता है कि मानव ने कैसे बनाया? क्या हम भी घर पर कृत्रिम चुंबक बना सकते हैं क्या? बिल्कुल बना सकते हैं। चुंबक बनता कैसे है बच्चों, थोड़ी देर ध्यान रखना। अगर हम एक चुंबकीय क्षेत्र लें, जैसे सपोज आपने एक परिनालिका ले ली, यह सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। क्या ले ली बच्चों आपने? परिनालिका, पिछले पाठ में ही पढ़ाई आपको मैंने। और परिनालिका की प्रॉपर्टी है कि जब हम इसमें करंट फ्लो करते हैं तो अक्ष के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बनता है, समरूप। कैसा बच्चों? समरूप। अब अगर मैं कोई भी चुंबकीय धातु ले लूं, चुंबक बच्चों कभी लकड़ी का नहीं बनेगा, चुंबक कभी प्लास्टिक का नहीं बनेगा, चुंबक उस चीज का ही बन सकता है जो चुंबकीय पदार्थ है। और चुंबकीय पदार्थ कौन कौन से हैं? आयरन, इसलिए मैंने पढ़ाया है, कोबाल्ट और निकल। तो जैसे मान लो हम सबसे सरल एग्जांपल लोहे का लेके चलते हैं बच्चों, लोहा क्या लेते हैं? लोहा। और लोहे को इस परिनालिका के अंदर रख दिया जाए, अंदर क्रोड में, अंदर, क्योंकि बाहर तो बी जीरो होता है। मेरा कहने का मतलब क्या था कि कृत्रिम चुंबक कैसे बनेगा कि हम एक चुंबकीय क्षेत्र में, अब वो चुंबकीय क्षेत्र परिनालिका का है या किसी और का है मुझे इस बात से कोई मतलब नहीं है, पर परिनालिका के अंदर अच्छा चुंबकीय क्षेत्र बनता है, इसलिए हम ऐसा खेल खेलते हैं। अच्छा, तो अगर हमें किसी चुंबकीय पदार्थ को देखना बच्चों कैसे निर्माण होगा कि आप कोई चुंबकीय पदार्थ लो और उस चुंबकीय पदार्थ को बच्चों कहां रख दो, चुंबकीय क्षेत्र में रख दो। आप चुंबकीय पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रख दें तो आप देखोगे कि धीरे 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 ये चुंबकीय गुणों को ग्रहण कर लेता है, यानी कि क्या बन जाता है, चुंबक। क्या बन जाता है, चुंबक। चुंबक कितने प्रकार का, दो प्रकार का, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्रकृति ने जो बनाया वो प्राकृतिक। प्राकृतिक चुंबक किसी भी आकार का, किसी भी आकृति का, किसी भी कैपेसिटी का हो सकता है। आप इसके गुणों को कंट्रोल नहीं कर सकते, इसलिए इसको कोई खास यूज भी नहीं है। एग्जाम्पल आप मैग्नेटाइट, कौन सा टाइट है, मैग्नेटाइट F E three four लो एस का, याद रखोगे बच्चों, याद हो जाएगा। कृत्रिम चुंबक किसने बनाया, मानव ने बनाया। अच्छा, मानव ने बनाया, पर कैसे बनाया, तो आपको समझ में आया बच्चों कैसे बनाया, क्या करना पड़ेगा, जल्दी से बोल दो, जल्दी से बोल के देखो क्या करना पड़ेगा, क्यों आगे की थीम इसी बात पर डिपेंड करेगी चैप्टर की। तो अगर आपको घर पर चुंबक बनाना है तो आप एक चुंबकीय पदार्थ लोगे बच्चों, क्या लोगे, चुंबकीय पदार्थ। और चुंबकीय पदार्थ कौन से हैं आपको समझ में आ जाएगा, आयरन, कोबाल्ट या निकल। आसान भाषा में बात करूं तो हमने कोई लोहा ले लिया और उसे कहां रखा, चुंबकीय क्षेत्र में। कहां रखा बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र में। तो किसका निर्माण होगा, कृत्रिम चुंबक का, मैन मेड चुंबक का। अब आगे अगर मैं बंटवारा करूं तो बच्चों कृत्रिम भी दो प्रकार का है, कौन कौन सा, एक तो है परमानेंट स्थायी चुंबक, स्थायी चुंबक, और दूसरा है बच्चों अस्थायी, टेम्पररी, टेम्पररी, और एक है परमानेंट। कृत्रिम दो प्रकार का है, कौन कौन सा बच्चों, स्थायी और अस्थायी। इसकी चर्चा पहले आप एक बार यहां तक क्लियर करो, उसके बाद, क्योंकि काफी सारा हो गया है तो बहुत से बच्चों को हो सकता है नींद भी आने लग गई होगी शायद, है ना। हाँ मैं समझ गया। तो बच्चों जग जाओ सब, जगो, चलो जगो, और हेडिंग लिखो, चैप्टर नंबर एट लिख लें, चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण। इतना तो आप कर लोगे आराम से। सबसे पहले बच्चों आप हेडिंग बनाइए और मेरे साथ साथ लिखने का प्रयास करिए। चुंबक मैं भी लिखता हूं और आप भी लिखो, मिलके लिखते हैं। सबसे पहले बच्चों आप हेडिंग लगाइएगा चुंबक, Magnet. इंग्लिश वर्जन याद रखने की कतई आवश्यकता नहीं है आपको, अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, ना हो तो उससे भी अच्छी बात है, ठीक है ना। तो सबसे पहले बच्चों हेडिंग लगाइएगा चुंबक। नहीं लिख रहा मैं इंग्लिश वर्जन है ना, क्योंकि टेंशन में आ जाएंगे बहुत से प्राणी। चुंबक में लिखिए बच्चों, ऐसा पदार्थ, ऐसा पदार्थ जो आयरन, कोबाल्ट और निकल, प्रतीक रूप तो इतने तो याद होंगे कम से कम यार। ऐसे पदार्थ जो आयरन, कोबाल्ट, निकल इत्यादि और भी हो सकते हैं, खैर, को अपनी ओर क्या करे बच्चों? आकर्षित करे, अट्रैक्ट करे, आकर्षित करे, कॉमा लगा दीजिए भाई साहब, उसी को हम चुंबक कहते हैं। क्या कहते हैं? चुंबक कहते हैं। What is magnet? A metal या substance which attract iron, cobalt और निकल। ऐसा पदार्थ जो आयरन, कोबाल्ट, निकल इनको अपनी ओर अट्रैक्ट करे, इनको अपनी ओर आकर्षित करे, उसे हम किस नाम से जानते हैं? चुंबक के नाम से जानते हैं। लिख लिया होगा आपने, ऐसा पदार्थ जो आयरन, कोबाल्ट, निकल इत्यादि को अपनी ओर आकर्षित करे चुंबक कहलाता है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट लाइन में डैश लगाइए और लिखिए, चुंबक द्वारा आकर्षित होने वाले पदार्थ, या जिन आसान भाषा में बात करूं तो जिन पदार्थों को चुंबक अपनी ओर खींच ले, चुंबक द्वारा आकर्षित होने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं बच्चों? चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। चुंबकीय पदार्थ Magnetic Substance कहलाते हैं। अरे नहीं समझ में आया क्या कि चुंबक जिनको अपनी ओर खींच ले, चुंबक जिनको अपनी ओर खींच ले उन्हें हम चुंबकीय पदार्थ कहते हैं। दो नाम सबको क्लियर हो गए होंगे बच्चों, एक तो चुंबक और एक चुंबकीय पदार्थ। चुंबक वो जो आयरन, कोबाल्ट, निकल को अपनी ओर खींचे वो तो चुंबक, और जो चुंबक की ओर खिंच जाएं वो चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। आप चाहो तो इसके एग्जाम्पल में वापस से और भी बहुत नाम पढ़ाऊंगा आगे चैप्टर में, थोड़ा सब्र रखें। ऐसा नहीं है कि ये तीन ही चुंबकीय हैं, कुछ बच्चों चुंबक से प्रतिकर्षित भी होंगे, कुछ अल्प आकर्षित होंगे, कुछ बहुत आकर्षित होंगे। पूरा चैप्टर डीपली पढ़ेंगे, टेंशन ना लो। अगला डैश लगाइए बच्चों, चुंबक हो गया, चुंबकीय पदार्थ हो गया। चर्चा कर लें चुंबकत्व की, जो हमें तो चुंबकत्व पढ़ना था, ये पढ़ना भी नहीं था, पर इनके बिना चुंबकत्व आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो आप लिखिए बच्चों, चुंबकत्व में लिखो, डैश लगा करके लिखते जाओ ऐसे ही डायरेक्ट। चुंबक द्वारा, किसके द्वारा? चुंबक द्वारा, किसको? चुंबकीय पदार्थों को। दोनों नाम क्लियर है, ऊपर आपको दिख रहे होंगे। चुंबक द्वारा चुंबकीय पदार्थों को क्या करने का? आकर्षित करने का गुण।
आकर्षित करने का गुण किसके द्वारा बच्चों? चुंबक द्वारा। किसको? चुंबकीय पदार्थों को आकर्षित करने का गुण, आकर्षित करने का गुण चुंबकत्व कहलाता है। जल्दी नोट करें फटाफट। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई रॉकेट साइंस है या कोई ऐसी बात है कि जिसको दोबारा समझाया जाए। फिर भी आपको डाउट हो एक बार वीडियो दोबारा चलाना, क्योंकि आज हम चैप्टर की थीम बना रहे हैं, इसलिए छोटी-छोटी बातों को भी लेके साथ में चल रहे हैं। पूरी बातें ध्यान से देखना बच्चों। नोट कर लिया होगा आपने, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप हेडिंग लिखें। हेडिंग क्या है इसी इस तरीके से नेक्स्ट लाइन में एरोलॉग लिख दीजिए कि चुंबक को निम्न दो भागों में बांटा गया है। लिख दीजिए बच्चों, चुंबक को निम्न दो भागों में बांटा गया है। उन दोनों भागों भागों के नाम लिखो बच्चों। नंबर एक प्राकृतिक चुंबक, Natural Magnet, और नंबर दूसरा है बच्चों कृत्रिम चुंबक, Men Made Magnet. पहला बच्चों Natural Magnet और दूसरा Men Made Magnet, ठीक है ना। अब आप नंबर एक हेडिंग लगा दीजिए, वापस से एक एक करके पढ़ते हैं। तो आप एक नंबर हेडिंग लिख दीजिए बच्चों, कौन सी चुंबक है? प्राकृतिक चुंबक। मैं पहले बात करूंगा Natural Magnet की, प्राकृतिक चुंबक की। अब नाम से ही क्लियर है, प्राकृतिक चुंबक किसने बनाया? प्रकृति ने। तो एक लाइन लिख दें इसके बारे में, लिख दीजिए बच्चों, प्रकृति द्वारा प्रदत्त, प्रदत्त मतलब दिया गया, प्रकृति द्वारा प्रदत्त चुंबक, कॉमा लगा दीजिए, प्राकृतिक चुंबक कहलाता है। जो हमें नेचुरल ने प्रोवाइड करवाया है उसे हम प्राकृतिक चुंबक कहते हैं बच्चों। अब आपको समझ में आ गया होगा वो पहाड़ वाला एग्जाम्पल कि पहाड़ से जो पत्थर मिलता है उसकी कोई विशेष शकल सूरत नहीं होती, ना आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। तो आप इसको लिख दीजिए बच्चों, इनकी, किनकी, हमारी और तुम्हारी नहीं, प्राकृतिक चुंबकों की, इनकी कोई विशेष आकृति, आकृति का मतलब वो एक तरीके से बनावट, कॉमा आकार या इनका कोई निश्चित आकार या आकृति नहीं होती, इतना ही ठीक है, नहीं होती है ना तो कोई विशेष आकृति को बोलते हैं बच्चों शेप, और आकार को बोलते हैं साइज। ना तो कोई साइज फिक्स है ना शेप फिक्स है, नहीं होती। एक और लिखें बच्चों, इनके चुंबकत्व को, अब चुंबकत्व क्या होता है वो आपको समझ में आया ना, आकर्षित करने का गुण। इनके चुंबकत्व को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। बच्चों ऐसा नहीं है कि आप चाहो जब इसको बढ़ा दो और चाहो जब आप इसको घटा दो, आप कंट्रोल नहीं कर सकते बच्चों। फिर जो नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है, लिखिए, इसका एग्जाम्पल लिख लो, चलो इसका एग्जाम्पल लिख लो, मैग्नेटाइट। कौन सा टाइट? मैग्नेटाइट। इसका रासायनिक सूत्र भी लिख दो भले से, Fe3O4, और इसके आगे एरो लगा लिख दो कि यह एक लोह अयस्क है, यह लोह अयस्क है। चलो नोट करो बच्चों, यहां पर अपना प्राकृतिक चुंबक हो गया, जल्दी लिख लो, चलो लिख भी लिया होगा आपने मेरे साथ साथ, ठीक है ना। चुंबक को दो भागों में बांटा गया है, एक तो है प्राकृतिक, दूसरा है कृत्रिम। जो प्रकृति ने बनाया वो प्राकृतिक, और जो हमने बनाया वो कृत्रिम, ठीक है। हमने बात की प्राकृतिक की पहले, ना तो कोई विशेष शकल सूरत है इनकी, ना आप इनके गुणों को कंट्रोल कर सकते हो, इसलिए कोई खास यूज इनका है नहीं। सेकंड हम बात करें बच्चों कृत्रिम चुंबक की, डालिए हेडिंग, दूसरी हेडिंग लिखिएगा बच्चों कृत्रिम चुंबक, दूसरी हेडिंग लिखिएगा बच्चों कृत्रिम चुंबक। तो बताइए कृत्रिम चुंबक, नाम ही कृत्रिम है, मतलब इंसान द्वारा निर्मित चुंबक है ना। तो इसमें आप लिख दीजिए पहले तो मानव द्वारा निर्मित चुंबक, मानव द्वारा निर्मित चुंबक कृत्रिम चुंबक कहलाता है, कृत्रिम चुंबक कहलाता है।
दूसरी बात बच्चों, बनता कैसे है, आप इसे किस प्रकार बनाओगे, या क्या आप भी घर पर कृत्रिम चुंबक बना सकते हो? तो आंसर होगा हाँ। उसे लिखिए कैसे, कि जब, उसका तरीका बता दूं, जब चुंबकीय पदार्थों को, ज्यादा बढ़िया रहेगा बच्चों मैं लौह चुंबकीय पदार्थ कहूं, अभी आप नाम नहीं समझोगे लेकिन थोड़ी देर के लिए याद रख लेना। जब लौह चुंबकीय, अच्छी क्वालिटी का Magnet लौह चुंबकीय पदार्थों से ही बनता है बच्चों, तो जब आप केवल चुंबकीय से काम चला लो, चलो, जब चुंबकीय, क्योंकि हल्के क्वालिटी के चुंबक भी बना सकते हैं ना हम, जब चुंबकीय पदार्थों को, चुंबकीय पदार्थों को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, तो ये, ये कौन बच्चों, चुंबकीय पदार्थ, तो ये धीरे धीरे बड़े आराम से बिल्कुल मजे से धीरे धीरे चुंबकीय गुणों को ग्रहण करते हैं, चुंबकीय गुणों को ग्रहण करते हैं। अरे समझ में आया कि नहीं आया? दोबारा देख लो बच्चों। कृत्रिम चुंबक क्या है? मानव द्वारा निर्मित चुंबक, जो इंसान ने बनाया है वो कृत्रिम चुंबक है। जब चुंबकीय पदार्थों को हम चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे तो धीरे धीरे ये चुंबकीय गुणों को ग्रहण करते हैं, चुंबकत्व को ग्रहण करते हैं, ठीक है ना। यह घटना नाम भले बाद में बता दूंगा, चुंबकीय प्रेरण पढ़ूंगा बच्चों में, उसमें समझा दूंगा, रहने दो। चुंबक गुणों को ग्रहण करते हैं मतलब चुंबक बन जाते हैं। अब बच्चों बात करें कृत्रिम, कृत्रिम चुंबक किसने बनाया? हमने बनाया ना, इंसान ने बनाया ना बच्चों। तो जैसे मान लीजिए मैंने चुंबकीय पदार्थ पेन के आकार का लिया, या मैंने चुंबकीय पदार्थ रॉड के आकार का लिया और उसे बच्चों मैंने चुंबक के क्षेत्र में रखा, तो चुंबक बनेगा, वो रॉड जैसा ही तो बनेगा। अरे रखा रॉड है तो यार प्राप्त रॉड ही होगा ना। आप कहो भाई हमने रखा तो रॉड है और हमें बन जाए किसी और स्टाइल का, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो आप जिस तरह का मेटल रखोगे, मान लो चुंबक कई प्रकार के हैं बच्चों, एक नाल चुंबक होता है, नाल, मैं नाम यहां धीरे धीरे याद करा दूं आपको। नाल, नाल किसको बोलते हैं बच्चों? घोड़े की नाल होती है ना, घोड़े के पैर में, ध्यान से देखा होगा कभी आपने, गधों के में नहीं, घोड़े के पैर में चलने के लिए उसके जो पैर होता है नीचे से उस पर एक लोहे की एक प्लेट टाइप में लगाई जाती है, कुछ इस तरह की वो होती है, इस तरह की जो होती है, इस तरह की, इसे बोलते हैं नाल। क्या बोलते हैं? नाल। तो अगर आपने कोई चुंबकीय पदार्थ इस आकृति का लिया, नाल की आकृति का, और उसको चुंबक के फील्ड में रख दिया, तो बच्चों धीरे धीरे चुंबक बनेगा, वो नाल चुंबक है। कौन सा? दो तीन नाम याद रख लेना आप तो। नाल, नाल मतलब घोड़े के पैर की वो प्लेट, आपको याद रहेगा। एक होती है दंड, कौन सी? दंड चुंबक। दंड मतलब डंडे के आकार की, और डंडा कैसा बढ़िया माना गया है, बिल्कुल सीधा तक एकदम, और हर जगह से बराबर मोटा। टेढ़ा मेढ़ा हो वो डंडा ढंग से काम नहीं करता है, बिल्कुल सीधा। और डेफिनेशन याद हो गई आपको दंड चुंबक की। कोई पूछे दंड चुंबक क्या है, ऐसी चुंबक जो बिल्कुल सीधी हो और मोटाई हर जगह बराबर हो। दो नाम आप याद रखें, नाल चुंबक, दंड चुंबक। मैं क्यों बता रहा हूं बच्चों ये बातें कि हमने चुंबक कौन सा पढ़ा है, कृत्रिम चुंबक। कृत्रिम कौन बनाएगा? हम बनाएंगे। और जब हम चुंबक बनाने के लिए कुछ मैटर रखेंगे बच्चों, तो जिस आकृति का मान लो मैंने डस्टर जैसा रखा तो डस्टर जैसा ही बनेगा। मेरा कहने का मतलब क्या है बच्चों कि इनके, इनकी आकृति या आकार, समझे आप? प्राकृतिक में तो आकृति और आकार फिक्स था ही नहीं, पहाड़ में पत्थर कैसा भी मिल सकता है, बट जब हम बना रहे हैं, हम उसमें कारीगरी कर रहे हैं, तो हम चाहें जिस आकृति या आकार का बना सकते हैं। तो इनके आकार या आकृति हमारी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, है ना। आकार आकृति निश्चित होते हैं, निश्चित तो नहीं कह सकता इस चीज को। आकार या ये किसी भी ऐसे लिखो, ये ठीक रहेगा, ये इच्छा अनुसार ऐसे लिखो, इच्छा अनुसार आकार या आकृति के हो सकते हैं, आकृति के हो सकते हैं। बताओ ये समझ में आया कि नहीं आया बच्चों? कहानी समझ में आनी चाहिए तो बिल्कुल दिमाग में छप जाना चाहिए, दोबारा पढ़ने की जरूरत ना पड़े, इतनी शिद्दत से पढ़ना। चुंबक को कितने भागों में बांटा? दो भागों में, प्राकृतिक कृत्रिम। प्राकृतिक किसने बनाया? प्रकृति ने बनाया। प्रकृति मतलब वो पहाड़ वाला एग्जाम्पल दिमाग में आएगा, किसी भी आकार आकृति क्षमता का हो सकता है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, इसलिए खास यूज भी नहीं है। और इनका एग्जाम्पल मैग्नेटाइट लोएस का Fe three O four हट जाना चाहिए आप सबको। दूसरी बात करिए बच्चों, मैंने किसकी? कृत्रिम चुंबक की। कृत्रिम किसने बनाया? इंसान ने बनाया। किसने बनाया? इंसान ने बनाया, हमने बनाया। और जब हमने बनाया बच्चों, हमने कैसे बनाया कि चुंबकीय पदार्थ को चुंबकीय फील्ड में रखा, धीरे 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 वो चुंबक बन गया। और बच्चों इनको इच्छा अनुसार किसी भी आकार या आकृति का हम बना सकते हैं। दूसरी बात, कितना चुंबकीय गुण होगा उसके अंदर, वो कितनी हैवी क्वालिटी का चुंबक होगा बच्चों, ये भी तो हम डिसाइड कर सकते हैं। आप सोचिए, आपने एक चुंबकीय पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में पांच मिनट के लिए रखा और दूसरे पदार्थ को पांच दिन के लिए रखा, तो बच्चों दोनों अलग अलग गुण ग्रहण करेंगे कि नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे सर। कहने का मतलब यह हुआ कि इनकी प्रबलता भी हमारे कंट्रोल में है, है ना। तो मैं कहूंगा कि ये किसी भी प्रबलता के हो सकते हैं, मतलब ये हल्के भी हो सकते हैं, बिल्कुल लो वाले, कम कम चुंबक हो, और बहुत हैवी, जितनी मुझे चाहिएगी। जो भी मैं कोई इंस्ट्रूमेंट बना रहा हूं उसके हिसाब से मुझे कैसा चुंबक चाहिए मैं सेलेक्ट कर सकता हूं बच्चों। क्लियर है, कहानी समझ में आ गई ना? मानव द्वारा निर्मित है, मोटी मोटी बातें समझा दूं, मानव द्वारा निर्मित है। बनता कैसे है कि चुंबकीय पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया जाए तो ये चुंबक बन जाते हैं। इच्छा अनुसार, इच्छा अनुसार इनकी साइज शेप हो सकती है और इनकी जो प्रबलता है वो भी कैसी भी हो सकती है, इसे मैं चाहूंगा। अब बात करें कृत्रिम चुंबक कितने प्रकार के हैं बच्चों, तो कृत्रिम चुंबक को दो भागों में बांटा गया है। कृत्रिम चुंबक दो प्रकार के होते हैं। पहला मैंने आपको कौन सा समझाया था बच्चों, कौन सा बताया था? एक तो होता है परमानेंट, परमानेंट मतलब स्थायी चुंबक, स्थायी चुंबक। और सेकंड होता है बच्चों टेम्पररी, यानी कि अस्थायी चुंबक, अस्थायी चुंबक। नोट करिए, जल्दी से रफ्तार में आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है। नेक्स्ट, अब दोनों को समझते हैं एक एक करके बच्चों। सबसे पहले हम बात करेंगे स्थायी चुंबक की। हेडिंग डाल लीजिए एक नंबर करके, स्थायी चुंबक, परमानेंट Magnet. पहला जो हमारा पॉइंट है बच्चों वो रहेगा स्थायी चुंबक। अब बहुत ध्यान से ये बोर्ड पर देखना, परमानेंट। अब इसका नाम क्या है आप देखना, स्थायी अस्थायी का मतलब आपके दिमाग में क्या आता है? खुद बेटो खुद बनाना तो सीखो चीजों को, दिमाग में रटना थोड़ी है हमें। प्राकृतिक मतलब प्रकृति ने कृत्रिम मतलब हमने खेल खत्म। स्थायी अस्थायी, स्थायी तो एक बार बना दिया तो बना दिया, आप कहोगे साहब बना दिया तो बना दिया, मतलब कि एक बार जिस प्रबलता का चुंबक मैंने बना दिया, मान लो कुछ समझने के लिए इसकी प्रबलता पांच है, कितनी प्रबलता है? पांच। कंपनी ने पांच का बना दिया, अब ये आजीवन पांच का ही रहेगा। फिर आप कहोगे साहब स्थायी और प्राकृतिक में क्या अंतर हुआ, क्या हम इस पांच को चेंज नहीं कर सकते? तो मैं कहूंगा बिल्कुल नहीं कर सकते। तो फिर आपको साहब आपने ये तो प्राकृतिक में पढ़ाया था कि जितने का है उतने का ही रहेगा, ना बढ़ सकता है ना घट सकता है, बिल्कुल। पर बच्चों पांच का जब मैंने बनाया तब मैं इसको कम ज्यादा कर सकता था।
आप विचार करिए, पहाड़ से जो पत्थर मिला, पहाड़ से जो चुंबक मिला, वो पांच मान का मिला, आप चाहकर भी उसे कम ज्यादा नहीं कर सकते। पर जब स्थायी आपने बनाया तो पांच का बनाना है कि छह का बनाना है कि सात का बनाना है, ये तो आपके बस में है, ये तो आपके कंट्रोल में है। पर एक बार बना दिया, परमानेंट है ना भैया, परमानेंट मतलब सरकारी नौकरी, परमानेंट मतलब सरकारी नौकरी। सरकारी नौकरी एक बार लग गई तो लग गई, अब तो आजीवन चलेगी जब तक पीव सिस्टम रहेगा हमारा। बिल्कुल स्थायी चुंबक ऐसा ही है बच्चों, एक बार बना दिया तो ये आजीवन अनिश्चित काल तक। कोई पूछे कि स्थायी चुंबक चुंबकीय गुणों को कब तक रखता है, तो आप कहोगे अनिश्चित काल तक। और दूसरा अगर मैं बात करूं, चलो मैं ऐसे लिख दूं, आप तो सिंपल तरीके से लिखना है आपको, तो अस्थायी चुंबक की बात कर ली जाए बच्चों तो यह निश्चित समय तक गुणों को रखता है। पहला पॉइंट तो इसमें यह हो जाएगा, स्थायी चुंबक में क्या हो जाएगा बच्चों कि ये चुंबक, ये चुंबक कब तक बच्चों, अनंत काल तक। अनंत काल मतलब होता है बहुत लंबा समय, इतना लंबा समय कि आप सोच भी नहीं सकते। तो ये चुंबक अनंत काल तक चुंबकीय गुणों को, चुंबकीय गुणों को दर्शाते हैं, या इसके अंदर जो चुंबकीय गुण है ना बच्चों, वो कब तक रहते हैं, अनंत काल तक। कब तक रहते हैं, अनंत काल तक। मतलब परमानेंट को एक बार आपने चुंबक बना दिया तो बना दिया, अब आप चाहकर भी कुछ भी नहीं कर सकते। मतलब ये चुंबकीय गुणों को अनंत काल तक चुंबकीय गुण दर्शाते हैं। और ये बच्चों जो अस्थायी हैं, ये एक निश्चित समय तक, निश्चित समय तक चुंबकीय गुणों को, बताओ दोनों पॉइंट समझ में आए कि नहीं आए भाई? बहुत सरल है, पैनिक होने की कतई आवश्यकता नहीं है। स्थायी अनंत काल तक चुंबक गुण रखेगा और अस्थायी एक निश्चित समय अंतराल तक। आप सोचें सब दोनों में अंतर क्या है, हमने कहीं देखे नहीं। आपने स्पीकर देखा है ना बच्चों, स्पीकर, स्पीकर के पीछे एक Magnet लगी होती है, वो स्थायी है। एक बार जब उसको बना के लगा दिया जाता है, आपने देखा होगा स्पीकर खराब भी हो जाता है तो आप उसको खेलने के काम लेते हो, देखा होगा ना आपने ऐसा, वो स्थायी है। एक नाम आता है विद्युत क्रेन, विद्युत क्रेन या विद्युत घंटी, इलेक्ट्रिक घंटियां होती हैं, उनमें अस्थायी चुंबक होता है। आप ऐसे समझिए, देसी भाषा में समझाऊं मैं आपको कि हमारे पास एक क्रेन है, क्रेन कैसी है, लंबी सी सूंड होती है ना उसके अंदर, वो मान लो कुएं में कोई लोहे की बहुत हैवी चीज, ट्रैक्टर गिर गया, आप तो ऐसे समझो ये कि कुएं में बहुत एक भारी भरकम ट्रैक्टर है जो गिर चुका है, आप कुंदा लगाकर उसको नहीं निकाल सकते, टूट जाएगा। तो हम क्या करेंगे, उस जो उसकी सूंड होती है ना क्रेन की, क्रेन की सूंड में आगे एक स्पेस सा होगा, ले जाएंगे उसको, और उसको बनाएंगे हम चुंबक। मान लो उसमें चुंबक है, आप ये समझो पहले से चुंबक है। आप जब ट्रैक्टर के पास लेके गए उसको तो ट्रैक्टर सूंड में चिपक जाएगा। बहुत हैवी चुंबक है, बहुत बहुत भयंकर खतरनाक चुंबक है। सोचो ट्रैक्टर ढंग से चिपका लिया उसने, और अब आप उसको ट्रैक्टर को कहां निकाल रहे हो? बाहर निकाल तो आपने लिया। अब सोचो थोड़ा बहुत चुंबक होता तो ट्रैक्टर का वजन इतना ज्यादा है कि वो उसे छूट जाता। मैं कह रहा हूं खतरनाक चुंबक है, आपने उसको निकाल तो लिया, अब बताओ बेटा बाहर छुड़ाओगे कैसे? भाई सूंड दे करके कुएं में आपने चिपका के बाहर निकाल लिया, जमीन पर आ भी गया वो, अब छुड़ाओगे कैसे? तुम्हारा पूरा गांव लग जाए ना खींचने के लिए तब भी नहीं छुड़ा सकते। और ऐसे भाई कब तक छुड़ाएंगे? ये एक दूसरी समस्या सुनो। मान लो हमें खेड़ली से कठूमर लेके जाना है उस क्रेन को, कठूमर में ट्रैक्टर के गया, क्रेन खड़ी है खेड़ली में, तो जब वो खेड़ली से कठूमर जाएगी, जब इतना हैवी चुंबक है तो वो तो आस पड़ोस की सब चीजों को खींचती चली जाएगी अपनी ओर। पता चला कि कार बगल से निकल रही है, खपाच खींच ली, फिर कोई और निकल रहा है वो खींच लिया, तो ये तो सब बहुत बेकार काम हुआ। हम तो अच्छा काम करना चाह रहे थे, ये तो बेकार हो गया। बच्चों उन जगह पर काम में लिया जाता है अस्थायी चुंबक। ध्यान सुनना, जब वो क्रेन खेड़ली से कठूमर जा रही है ना तो समझिए उसमें चुंबक है ही नहीं। फिर वो क्रेन कठूमर गई, उसने कुआं देखा, कुएं में सूंड डाली, और जब सूंड उस ट्रैक्टर के संपर्क में आ जाती है ना तो इसके अंदर एक सर्किट होता है, उसे ऑन कर दिया जाता है। पिछले पाठ में आपने पढ़ा है कि जब धारा प्रवाहित होगी तो चुंबकीय क्षेत्र बन जाएगा, मतलब वो चुंबक बन जाएगा, तब वो बच्चों चुंबक बन जाता है। चिपका के बाहर निकाल लिया, बाहर रख दिया, फिर उस सर्किट को ऑफ कर देते हैं, वो चुंबक खत्म हो जाता है और ट्रैक्टर उससे फ्री हो जाता है। मेरी बात समझा आप, मैं क्यों समझा ये कहानी? ये कहानी थी मात्र, ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट होता नहीं है वैसे। अस्थायी चुंबक में क्या होता है, मतलब पहले स्थायी में लिखूं, एक तो ये समझ में आ गया कि अनंत काल तक, कहां तक है? अनंत काल तक चुंबकीय गुण रखेगा, और ये बच्चों निश्चित समय के लिए चुंबकीय गुणों को दर्शाएगा। सेकंड पॉइंट क्या होगा बच्चों कि स्थायी चुंबक अगर आपने एक बार बना दिया, बनाते समय तो आप कंट्रोल कर सकते हो कितना बनाना है, पर एक बार आपने जिस वैल्यू का बना दिया अब ये आजीवन उसी वैल्यू का रहेगा। तो इसमें लिखेंगे कि इसके गुणों को, भाई चुंबक बन गया है ना, तो इसके गुणों को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। आप इसे खास तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते हो बच्चों। क्लियर है? और इसमें क्या लिखेंगे, अस्थाई तो हमारे हाथ में है, चाहो जब बना लो, चाहो जब उसको विचुंबकित कर दो। विचुंबकित का मतलब होता है चुंबकीय गुणों का, चुंबकित मतलब चुंबक भरना, और विचुंबकन का मतलब है चुंबक का खत्म हो जाना, डिस्ट्रॉय हो जाना, बर्बाद हो जाना उसका, ठीक है ना। चाहो जब और चाहो जितना बना लो, कि करंट कम ज्यादा भी तो कर सकता हूं एक तरीके से। तो बच्चों इसके चुंबकीय गुणों को आप क्या कर सकते हैं? नियंत्रित कर सकते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा लगा। स्थायी चुंबक नाम से ही फेमस है, अनंत काल तक गुण रखेगा और आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। और स्थायी चुंबक निश्चित समय तक गुण रखेगा और आप इसको नियंत्रित कर सकते हो। तीसरी बात, स्थायी चुंबक बनेगा कैसे साहब? अब इन दोनों में अंतर कैसे कर पाएंगे हम, ये बताइए। क्या वो स्थायी है, मतलब अलग अलग हो सकते हैं क्या? किस तरीके से उनको क्लासिफाइड किया गया है? तो बच्चों स्थायी चुंबक बनाने के लिए हम जो पदार्थ हैं वो अलग अलग हैं। स्थायी चुंबक बनाने के लिए ध्यान से सुनिएगा, कठोर स्टील सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, कठोर स्टील, आयरन, कोबाल्ट, निकल, एक मिश्र धातु है। मिश्र समझ गए, मिक्सचर होके बनी है। मिश्र धातु का नाम है एलनिको। एलनिको ये बनी होती है। एल का मतलब एल्यूमिनियम, नी का मतलब बच्चों निकल और को का मतलब कोबाल्ट से का उपयोग किया जाता है। आप किसका यूज करते हो बच्चों चुंबक बनाने के लिए? कठोर स्टील, या दो नाम याद करना, मिश्र धातु एलनिको, ये सबसे बढ़िया है। कठोर लोहा भी ले सकता हूं। और इसके लिए बच्चों सॉफ्ट आयरन का उपयोग किया जाता है, नरम लोहा। क्यों किया जाता है चैप्टर के लास्ट में इसका जवाब मिल जाएगा तो समझ जाना कि आपका चैप्टर खत्म हो गया। सबसे लास्ट में हम इसी का जवाब पढ़ने वाले हैं कि इसका क्यों पढ़ेंगे वो तो बाद में बताएंगे भाई ना। इसके लिए नरम लोहे का उपयोग किया जाता है, सॉफ्ट आयरन का। अगर बच्चों मैं यूजेज की बात करूं कि इनका उपयोग कहां है, तो स्थायी चुंबक आपने देखा होगा बच्चों, इसका जो उपयोग है कहां काम में लेते हो स्थायी चुंबक आप? कभी जीवन में देखा है अपने जीवन में? बिल्कुल देखा है साहब। एक तो लाउड स्पीकर में, लाउड स्पीकर में बच्चों परमानेंट Magnet लगा होता है। आपने लाउड स्पीकर देखा होगा ना, खुला हुआ, पीछे चुंबक लगा आता है ना इसमें। और बच्चों धारा मापी, वन वर्ड में ही समझ जाना। अब धारा मापी का मतलब सर अमीटर में नहीं है क्या? अबे धारा मापी कोई तो अमीटर में कन्वर्ट करते थे, याद है? तो चुंबक के द्रवखंड लिया करता था, वो चुंबक स्थायी होता है। कैसा होता है बच्चों? स्थायी। तो लाउड स्पीकर और धारा मापी दो एग्जाम्पल आप याद रखें। और इसके बच्चों कई उपयोग है। विद्युत घंटी, कौन सी घंटी? विद्युत घंटी, विद्युत क्रेन होता है इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग बच्चों एक जनित्र, और आप याद रखना, जनित्र जिसे आप जनरेटर कहते हो, जनरेटर इंग्लिश वर्जन है, जनित्र उसका हिंदी वर्जन है। तो उम्मीद है कि यह टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। आप जल्दी से रफ्तार में, स्पीड में इसको नोट कर लीजिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट, यहां तक आपको कहानी समझ में आई। थ्योरेटिकल चैप्टर है, हो सकता है कि बोरिंग लगे आपको, नींद भी आ जाए, लगे कि मास्टर बार बार क्यों पुकार रहा है, पर बच्चों याद रखें कि मास्टर पागल नहीं है, पूर्णतः पागल नहीं है, चिंता मत करो। कुछ है तभी आपको पुकारा जा रहा है, आपके दिमाग में बातों को फीड करने के लिए। जितना पढ़ाया जा रहा है, हो सकता है मैं अब तक दो टॉपिक कराया था, यही पॉसिबल था, पर मैंने बहुत स्लो लिया है क्योंकि थ्योरेटिकल में बच्चों को नींद आने लग जाती है, वो नींद नहीं आए बस खाली। कौन कौन पढ़ा मैंने? चुंबक पढ़ा, जो आयरन कोबाल्ट निकल को अपनी ओर खींचे वो चुंबक, जो चुंबक की ओर खींचे वो चुंबकीय पदार्थ, चुंबक खींचे वो गुण चुंबकत्व। दो प्रकार के चुंबक पढ़े, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्रकृति ने बनाए प्राकृतिक, हमने बनाए कृत्रिम। प्राकृतिक पत्थर कोई विशेष शकल सूरत नहीं है, ना कोई विशेष गुण है, ना मैं कंट्रोल कर सकता हूं, कोई खास यूज नहीं है। एग्जाम्पल मैंने आपको याद करवाया मैग्नेटाइट। और कृत्रिम बच्चों हमारे हाथ में है, किसी भी शकल सूरत का ले सकता हूं, कितनी भी प्रबलता का मैं इसको बना सकता हूं। और कृत्रिम दो प्रकार के, कौन कौन से? स्थायी और अस्थायी। स्थायी आप समझ गए, परमानेंट फिक्स है बच्चों, अनंत काल तक गुण दर्शाएगा, आप कंट्रोल नहीं कर सकते, घटा बढ़ा नहीं सकते, एक बार बना दिया तो। और कठोर कठोर चीजों का उपयोग करते हैं, लाउड स्पीकर धरामापी में इसका यूज है। और ये अपना अस्थायी चुंबक है। आज के लिए बच्चों इतना ही। कल हम बात करेंगे दंड चुंबक के गुणों की। दंड चुंबक समझ में आ गया ना, डंडे के आकार की, डंडा कैसा, बिल्कुल सीधा और समान मोटाई वाला। अब वो कौन कौन से गुण रखता है, कई तो आपने पढ़े होंगे और बाकी मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो बच्चों तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने घर पर रहें, है ना, और विशेष सावधानी बरतें इस समय में। ठीक है बच्चों, पूरी, पूरा पूरा ध्यान पढ़ाई पर होना चाहिए। अब आप नोट कर लीजिए इसको, बाकी मिलेंगे बच्चों फिर अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।